दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जब भी हम अपने फेसबुक पेज पर वीडियो अपलोड करते हैं तो वहाँ पर दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम आ जाता है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर साइड में देख पा रहे हैं, your your video is blocked and can not be viewed by others, यानी कि आपके जो है वीडियो को ब्लॉक कर दिया गया है, आपका वीडियो जो है किसी के पास जो है नहीं जाएगा। और जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ इस टाइप से जो है पेज यहाँ पर ओपन हो जाता है। There are changes to your video, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यानी कि कॉपीराइट मैचेस का जो है प्रॉब्लम है। तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम जब भी हम अपने फेसबुक पेज पर वीडियो अपलोड करते हैं उसके कुछ ही समय बाद आ जाता है। तो ऐसा किस लिए आता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं साफ-साफ जो है क्लियर कर देता हूँ कि आप जो है सही तरीके से जो है वीडियो को एडिट करके अपलोड नहीं करते हो। यही रीज़न है कि आपके जो है वीडियो पर कॉपीराइट मैचेस का, यानी कि आपका जो है वीडियो ब्लॉक कर दिया जाता है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या है? तो दोस्तों इस प्रॉब्लम का सलूशन है कि आपको सही तरीके से वीडियो को एडिट करना है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको kinemaster में ले चल के प्रॉपर एडिटिंग दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको एडिटिंग करना है। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आप मेरे बताए गए जो है तरीके से अगर आप एडिट करोगे वीडियो को, कोई भी जो है वीडियो है अगर आप मेरे बताए गए तरीके से एडिट करोगे, कोई भी मूवी हो उसे जो है एडिट करोगे और अपने फेसबुक पेज पर अपलोड करोगे तो 100% आपके जो है फेसबुक पेज पर जो है कॉपीराइट मैचेस का प्रॉब्लम या फिर आपका वीडियो ब्लॉक नहीं होगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर 26 मिलियन व्यूज़ है, आप लोग देख सकते हो। 29 अगस्त को यहाँ पर अपलोड किया गया है और यह भी एक मूवी का ही क्लिप है, लेकिन यहाँ पर कोई कॉपीराइट यानी कि ब्लॉक का जो है यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इसका जो है एडिटिंग तगड़े तरीके से किया गया है, यानी कि एडिटिंग इसकी जो है सही तरीके से की गई है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको सही तरीके से एडिटिंग सिखाता हूं। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जो है kinemaster एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो यहाँ से हम अपने फ़ोन में जो है kinemaster एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखिए आपके सामने कुछ इस टाइप से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई देगा न्यू प्रोजेक्ट, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों मेन बात आता है कि यहाँ पर आपको फ्रेम कौन सा जो है सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको जो दोस्तों यहाँ पर आपको इस फ्रेम को सिलेक्ट करना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो चार अनुपाते तीन का जो है फ्रेम, आपको इसे सिलेक्ट करना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारे फ़ोन में जो है kinemaster एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको ऊपर दिखाई देगा मीडिया, तो यहाँ पर आपको मीडिया पर जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद आप अपने सिंपली उस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए जिसे आप एडिट करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैंने मूवी का एक क्लिप जो है डाउनलोड किया है और मैं इसी को जो है एडिट करूँगा।
यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर ये मूवी का क्लिप जो है आ चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है शुरू में आ जाना है, वीडियो के शुरू में। तो यहाँ पर वीडियो के स्टार्टिंग में आपको जो है इस तरीके से आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोग देखिए अभी जो है इस फ्रेम में यहाँ पर जो है सही तरीके से हमारा वीडियो सेट नहीं हुआ है और यहाँ पर दोस्तों लोगो भी आ रहा है। तो आपको करना क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली आपको जो है इस वीडियो पर क्लिक कर देना है। वीडियो पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ से आपको ऊपर आ जाना है। ऊपर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है दिखाई देगा पैन एंड जूम का ऑप्शन। तो सिंपली यहाँ पर आपको पैन एंड जूम्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन दिखाई देगा एक इक्वल का, तो सिंपली यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। आपको इतना करना है। इतना करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से जूम करना है। यहाँ पर आपको दोनों उंगली से यहाँ पर आपको इस वीडियो को जूम कर देना है कुछ इस टाइप से। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए जूम हो चुका है। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अब आपको दोस्तों यहाँ पर इसी तरीके से अपलोड नहीं करना है। यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर कुछ इस टाइप से आना है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा पार्ट यहाँ पर पहले का जो है कट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों देखिए, यहाँ पर आप लोग देखिए यहाँ पर गाड़ी जो है आ रहा है, तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप लोग देखिए ये जो कर्सर रहेगा यहाँ पर रेड वाला, इसी कर्सर से जो है एडिटिंग होगा। तो यहाँ पर आपको कट करना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दोस्तों इस पार्ट को कट करना है, यानी कि कर्सर के इधर वाले पार्ट को कट करना है। तो सिंपली यहाँ पर आपको ट्रिम एंड स्प्लिट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको ट्रिम्प लेफ्ट दिखाई देगा पहले नंबर पे, ट्रिम्प लेफ्ट यानी कि कर्सर के इधर का पार्ट यानी कि लेफ्ट है और इधर का पार्ट राइट है। अगर राइट का कट करना होगा तो ट्रिम्प राइट पर क्लिक करेंगे, अगर लेफ्ट का कट करना होगा तो ट्रिम्प लेफ्ट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं ट्रिम्प लेफ्ट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप लोग देखिए बाएं साइड का जो है हमारा पार्ट कट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाना है कुछ इस टाइप से। तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा स्प्लिट, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको स्प्लिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा आगे और जाना है। आगे जाने के बाद यहाँ पर आपको फिर से स्प्लिट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो बीच का पार्ट है अभी यहाँ पर आप लोग देखें तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा रोटेट एंड मिररिंग का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा ये वाला जो है ऑप्शन, तो इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। अब आप लोग यहाँ पर देखिए जो ये पुलिस अंकल थे यहाँ पर पहले ये जो है इस साइड में थे, लेकिन अब इधर आ चुके हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको मिररिंग कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा आगे और आना है। आगे आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ पर आपको स्प्लिट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो है थोड़ा सा आगे आ जाना है। यहाँ पर आगे आने के बाद फिर से आपको स्प्लिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, इससे जो है कॉपीराइट कभी नहीं आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से क्लिक कर देना है और यहाँ पर अब आपको जो है मिररिंग नहीं करना है, यानी कि जो है रोटेट या फिर मिररिंग नहीं करना है। यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक ऑप्शन जो है एडजस्टमेंट का, तो यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक ऑप्शन सेचुरेशन, सेचुरेशन, तो इसको आपको जो है बिल्कुल डाउन कर देना है। यहाँ पर आप लोग देखिए ब्लैक हो गया है। और दोस्तों यहाँ पर जब वीडियो शूट कर रहा ना, बहुत गर्मी है यहाँ पर, देखिए पसीना से पूरा जो है भीग रहा है, लेकिन आप लोगों के लिए करना पड़ रहा है। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ से आपको थोड़ा सा आ जाना है। यहाँ पर, यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए ये जो है अंकल आ रहे हैं, यहाँ पर आप लोग देख लीजिए यहाँ पर अंकल आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसे कट कर देना है। यहाँ पर इस जो है स्प्लिट आपको कर देना है। यहाँ पर आप लोग देखिए स्प्लिट, स्प्लिट करने के बाद यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर अंकल और पुलिस जो है यहाँ पर दोनों आ चुके हैं। तो यहाँ पर आपको फिर से करना क्या है, कट लगा देना है। यहाँ पर आगे बढ़ के कट लगा देना है। कटने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो बीच का पार्ट है इसे आपको डिलीट कर देना है। दोस्तों सेम टू सेम आपको जो है यहाँ पर एडिट नहीं करना है पूरा का पूरा, आपको यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे ये डिलीट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों यानी कि आपको करना क्या है, आपको थोड़ा सा पहले का पार्ट कट करना है, लास्ट का पार्ट कट करना है, बीच का पार्ट कट करना है और कुछ आपको जो है थोड़ा सा मिररिंग कर देना है। मिररिंग करने के बाद दोस्तों जो है किसी किसी क्लिप का जो है सेचुरेशन आपको डाउन कर देना है, जैसे कि मैंने अभी बताया था ब्लैक करके पूरा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर एक बात का और ध्यान रहे, आपको जो है पाँच छः सात मिनट का ही वीडियो आपको एडिट करना है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर हमारा सात मिनट का हो गया। यहाँ पर आएँ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, उसके बाद ट्रिम राइट पर कर, क्लिक कर दीजिए, यहाँ का बाकी का पार्ट कट हो चुका है। यानी कि आपको छः सात आठ मिनट तक मैक्सिमम आपको एडिट करना है। अगर आप जो है बारह मिनट की क्लिप को उठाते हो यूट्यूब से और उसे जो है एडिट करते हो तो आपको छः सात मिनट का ही करना है। अगर आप दो दो घंटे का जो है मूवी ही उठा लेते हो तो वहाँ पर आपको तो बारह बारह मिनट का कट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए, मैं कुछ पार्ट फिर से यहाँ पर जो है डार्क कर देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देखिए, मैं यहाँ पर आके जो है ट्रिम्प कर देता हूँ यहाँ पर। उसके बाद इस पार्ट का जो है यहाँ पर सेचुरेशन जो है एडजस्टमेंट में जाता हूँ और यहाँ पर सेचुरेशन डाउन कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं फिर से थोड़ा बैक आता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको जो है क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर स्प्लिट कर देना है, यहाँ पर स्प्लिट कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको जो है थोड़ा सा आगे जाना है, फिर से स्प्लिट कर देना है और यहाँ पर जो है फिर बीच वाले पार्ट पर जो है क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा रोटेट एंड मिररिंग, इसका जो है मिरर कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, छः सात मिनट का यहाँ पर वीडियो मेरा जो है हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है एक्सपोर्ट कर लेना है।
दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट पर यहाँ पर आपको ऊपर जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस टाइप से पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं, आप जो भी क्लिप यहाँ पर उठाएं और एडिटिंग के दौरान अगर उसमें कोई लोगो है तो आपको उसे ब्लर कर देना है या फिर क्रॉप करके उसे हटा ही देना है। जैसे कि इस वीडियो में मैंने जो दिखाया था वहाँ पर लोगो था, लेकिन जब मैंने जूम किया तो वहाँ पर लोगो हट गया था। तो इस तरीके से आपको करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है एक्सपोर्ट करने के लिए दिखाई देगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर आप जो है क्वालिटी सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आपके फ़ोन में जो भी हाई क्वालिटी शो हो उसी पे आपको करना है। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखिए मेरे पे जो है क्वाड चौदह सौ चालीस पी यानी कि टू के वीडियो यहाँ पर शूट कर रहा है, मतलब दिखा रहा है टू के सपोर्टेड मेरा फ़ोन है। तो यहाँ पर मैं टू के पर एक्सपोर्ट करूँगा। दोस्तों इससे क्या होगा चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों हाई क्वालिटी में जब आप जो है अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे यानी कि वीडियो को सेव करोगे तो आपके जो है वीडियो को ब्लॉक होने या फिर आपके जो है वीडियो पर कॉपीराइट मैच का जो प्रॉब्लम आता है वो दोस्तों यहाँ पर नहीं आएगा। तो आपको दोस्तों हाई क्वालिटी का जो है सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जो है क्वालिटी भी घटा बढ़ा सकते हो इस कर्सर को जो है आगे पीछे करके। तो यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम आपको छः सात मिनट की वीडियो आपको जो है पाँच सौ छः सौ एम बी का जो है एक्सपोर्ट करना है मैक्सिमम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा सेव एज वीडियो, तो यहाँ पर आपको जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका वीडियो जो है सेव होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद जब सेव हो जाएगा आपका वीडियो, आप जो है अपने फेसबुक पेज पर जब भी वीडियो को अपलोड करोगे तो वहाँ पर आपका जो है ये प्रॉब्लम नहीं आएगा वीडियो ब्लॉक्ड वाला। आपको वहाँ पर कॉपीराइट मैचेस का भी प्रॉब्लम नहीं आएगा और आपका वीडियो पर जो है अच्छे खासे व्यूज़ भी आएंगे। और दोस्तों आपको यदि नहीं पता है कि वीडियो जो है फेसबुक पेज पर कैसे अपलोड किया जाता है, फेसबुक पेज पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है, अगर आप लोग सीखना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पर आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर आप जो है सीख सकते हो कि फेसबुक पेज पर जो है वीडियो को कैसे अपलोड किया जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग जो है एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।